तो हेलो, नमस्कार, प्रणाम, सुप्रभात। तो कैसे हैं आप सभी? तो स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो आज का वीडियो यहाँ पर मैंने सुबह सुबह स्टार्ट कर दिया था। सब्जी बन गई थी हमारी, प्याज आलू की सब्जी मैंने बनाई थी। और आज आप सोच रहे हो कि इतनी आज सब्जी मैंने क्यों बनाई है, तो आज मैंने एक्स्ट्रा सब्जी बनाई क्योंकि हमारे घर पर कुछ रिलेटिव्स आने वाले हैं, तो बस इसीलिए एक्स्ट्रा सब्जी बनाई थी। और उधर तब तक मैंने आटा भी गूँथ के रख लिया है, बस फिर उसके बाद फटाफट से रोटियाँ बना लेंगे। तो आप आप जो भी मेरा टाइटल देख के आए होंगे कि मैंने ऐसा टाइटल आज क्यों लिखा, तो इसके पीछे क्या रीज़न है, तो पता है इसके पीछे ये रीज़न है कि वास्तव में मैंने देखा है कि मतलब देखो जो बच्चे होते हैं वो माँ बाप को करके अपनी ज़िद छोड़ देते हैं, पर जो माँ बाप होते हैं ना वो बच्चों को मतलब लेकर कभी अपनी ज़िद नहीं छोड़ते हैं। आप बताओ मतलब कौन कहता है कि जो कफ़न हमेशा सफ़ेद कलर का होता है? मैंने तो अक्सर कर बहुत सारी लड़कियों को लाल कफ़न में दफन होते हुए देखा है। तो आप बात बताओ, लड़कियों को जब उनकी शादी होती है ना तो उनकी मनपसंद का लहंगा मत दिलाओ, पर उनकी मनपसंद का कम से कम हमसफ़र तो दिला दो। आप बताओ, लड़की होती है उसकी शादी जीवन में एक बार तो होती है, ऐसा तो है नहीं कि मतलब बार बार होती रहे। तो आप बताओ उनसे मतलब ये एक बार पूछ तो लो कि हाँ आपको पसंद है या नहीं पसंद है, कि आप बस बिना बात के कि लड़की को बिल्कुल पसंद नहीं है आप शादी कर दे रहे हो कि हमारे घर में ये सब अलाउ नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है। तो इसीलिए मैंने आज का ये टाइटल डाला है कि जो भी मतलब लड़की के माँ बाप है उन्हें लड़की अपनी लड़की की शादी करने से पहले ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। आप बताओ मतलब मैं भी एक लड़की हूँ, तो पता क्या आज एक दिए वो ब्लॉग्स डालती हैं, तो मैंने उनका ब्लॉग देखा तो इतनी ज़्यादा रो रही थी, मैं आपको क्या बताऊँ मतलब कि उनके घर वालों ने उनकी शादी कर दी।
तो गाइस अभी यहाँ पर दीदी बना रही है खाना और मैं जा रही हूँ खाना खाने। तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा अपना ब्लॉग भी रिकॉर्ड कर लेती हूँ, आप सभी के साथ शेयर भी करते हैं। तो चलो देखो इधर शायद दीदी खाना बना रही है। दीदी बोलो हेलो। तो चलो खाना बना लेते हैं और खा लेते हैं, उसके बाद आप सभी से मिलते हैं।
और उनसे बिल्कुल पूछा भी नहीं। तो बताओ, तो बस मैंने उनका आज ब्लॉग देखा तो मुझे इतना बुरा लगा, वो मतलब आज दिन तक इतनी बड़ी यूट्यूबर बन चुकी हैं पर फिर भी वो ना बहुत ज़्यादा रोती हैं। तो बस ऐसा होता है, आप चाहें लड़की को मैं बता रही हूँ उसकी शादी में उसकी मनपसंद का लहंगा तो बताओ, अगर लड़की का मतलब मनपसंद का लड़का होगा जो उसका जीवन साथी होगा वो अगर मनपसंद का होगा ना तो लड़की ना सिंपल कपड़ों में भी शादी करके बहुत खुश रहेगी। और, और, और अगर मतलब लड़का उसकी मनपसंद का नहीं होगा ना, उसका जीवन साथी होगा, तो चाहे आप उसे कितने भी मतलब भारी वगैरह वो लहंगे अच्छे से अच्छे महंगे से महंगा लहंगा दिला दो, पर वो लड़की ना कभी अपने जीवन में भी नहीं खुश रहेगी और कभी अपनी शादी में भी खुश नहीं रहेगी। तो ऐसा होता है, आप सबको समझना चाहिए कि पुराना ज़माना होता है वो तो देखो चला गया, तब का तब था, पर आजकल आपको जब आपको पता है तो ऐसा नहीं करना चाहिए। मैंने तो मतलब जब ये वीडियो देखा ना, मुझे उनके जब मैं ब्लॉग्स देखती हूँ मुझे इतना रोना आता है, मैं आपको क्या बताऊँ। सच बात होती है जब किसी इंसान के ऊपर बीतती है ये बात, जब इंसान को पता चलता है तब मतलब उसे कितना बुरा लगता है जिसके साथ ये सब होता है। आप खुद ही सोच के देख लो मतलब। और आप में से काफ़ी ज़्यादा लोग जानते भी होंगे, पर मैं उनका नाम नहीं लूँगी, आप समझ जाइए कि मैं किन की बात कर रही हूँ। तो इसीलिए मैंने कहा चलो आप सभी के साथ भी शेयर करते हैं। जब मैं उनकी स्टोरी सुनी तो मुझे काफ़ी ज़्यादा दुख लगा कि सच में ऐसा नहीं करना चाहिए। ऐसा तो है नहीं कि आपके ऊपर मतलब आपकी लड़की है तो कोई बोझ वगैरह है, ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो बस इसीलिए वो मतलब अब उनके पास किसी चीज़ की कमी नहीं है, दौलत शोहरत उनके पास हर एक चीज़ है, पर उनके ना उनके परिवार वालों ने उनके मनपसंद के हमसफ़र के साथ उनकी शादी नहीं कराई, तो वो बात उनको आज दिन तक इतनी ज़्यादा खटकती है, कुछ कहने का नहीं। होता है ना कि को, कोई बात होती है अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा चुभती है, तो बस वही उनके साथ होता है। तो मैंने कहा चलो आज जब ये बात मन में आई है तो चलो थोड़ा सा शेयर कर देते हैं और आप सभी के साथ बता भी देते हैं। तो बस, और आप लोग बताना, आप लोगों की मतलब मैंने ये बात कही, ये बात मैंने सही कही मैं या फिर ये बात मैंने गलत कही। अगर आप में से कितनों लोग, कितने ज़्यादा जो मेरे व्यूअर्स हैं जिनको ये बात अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट कर कमेंट करके तो हमें ज़रूर बताना कि मैंने ये बात सही कही या नहीं कही, और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बस। फिर उसके बाद अब आते हैं अपने काम की बात पर। मैंने बातें कर ली हैं बहुत सारी, तो बस अब उसके बाद यहाँ पर मैंने दाल बनने के लिए दाल मतलब कुकर में सब कुछ तैयार कर लिया था बस। अब उसके बाद यहाँ पर मैं फटाफट से कंडा होते हैं उपला, इनको जल्दी से फोड़ ले रहे हैं, फूकनी होती है इसको पता नहीं क्या बोलते हैं, मेरे को नहीं पता, पर इसको अच्छे से बस इसको फोड़ के रख लेंगे तसला में, फिर उसके बाद ले जाएंगे आग जलाएंगे। तो बस यहाँ पर ये बाहर रखे होते हैं, डेली के डेली लेके आने होते हैं, बाहर से मम्मी ले आती हैं। वैसे तो मम्मी रख देती हैं, पर आज मम्मी ने रखे नहीं तो मैंने कहा चलो एक काम करते हैं हम ही रख लेते हैं। जब इससे रोटी करते हैं ना तो दिक्कत नहीं होती, वैसे दिक्कत होगी तो बस यहाँ से देखो मैं लेके चल दी है। फिर उसके बाद चलेंगे जल्दी से चूल्हा जलाएंगे, चूल्हा चौका, तो बस फिर उसके बाद बनाएंगे रोटी सब्जी फटाफट से। और यहाँ पर मैंने कर दी चूल्हा जलाने की तैयारी, तो बस फटाफट से। और मैं आपको बताऊं, मैं ना यहाँ पर पन्नी या कागज़ होता है उसकी हेल्प से अच्छे से चूल्हा जला, चूल्हे में आग लगा लेती हूँ। तो बस यहाँ पर लकड़ी भी तैयार है और आज मैं खाना जल्दी बना रही हूँ, तो बस इसीलिए इसका भी कुछ रीज़न है। हर एक बात का आपको बताऊँ, आपकी ज़िंदगी में देखो कुछ भी अच्छा होता है उसका भी कुछ रीज़न होता है, कुछ बुरा होता है उसका भी कुछ रीज़न होता है, मतलब सब किसी न किसी सब चीज़ का मतलब एक रीज़न होता है, आप समझ जाओ। और आज पता क्या हुआ, मैंने तो जस्ट अभी न्यूज़ सुना है तो मेरे तो मतलब रोंगटे खड़े हो गए, मुझे इतना बुरा लगा कुछ कहने का ही नहीं। अभी आप में से काफ़ी ज़्यादा लोगों ने समाचार में सुना होगा कि ओडिशा रेल एक्सीडेंट में 233 लोगों की बताओ डेथ हो गई है, मौत हो गई है, और 900 लोग जख्मी हैं, घायल हैं। बताओ, मैंने तो सुना, मुझे तो इतना बुरा लगा कुछ कहने का ही नहीं। आप बताओ, भगवान किसी के साथ कभी ऐसा ना करे, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, बस मेरी तो यही उनसे दुआ है भगवान से। का काफ़ी ज़्यादा बुरा हुआ उनके साथ तो बस मैंने कहा चलो जब मन में बात आई है तो आप सभी के साथ शेयर भी कर देती हैं। अब यहाँ पर फटाफट से हम आटा छान लेते हैं और आप बताओ, लड़कियों का तो ऐसा होता है जब तक यहाँ रहते हैं मम्मी पापा की आराम से बात मानती हैं, फिर उसके बाद शादी हो जाएगी तो क्या जैसा भी हस्बैंड अगर आप कर दो अच्छे के साथ तो वो हमेशा खुश रहेगी, अच्छे के साथ नहीं करोगे तो फिर ऐसा होता है कि वो कभी जीवन पर्यंत खुश नहीं रहती है। वैसे तो किसी चीज़ की कमी होती नहीं है तो बस यहाँ पर दाल बन के हो चुकी थी तैयार। मुझे कुकर में ना अंदाज़ नहीं मिलता है कि कितनी सीटी लगती है, कितनी सीटी नहीं लगती है तो बस इसीलिए मैं यहाँ पर दाल चेक कर रही थी, फिर मुझे पता चला हाँ दाल तो बन के हो चुकी थी तैयार। फिर उसके बाद मैंने उसे दोबारा चूल्हे पर नहीं रखा। अब उसके बाद यहाँ पर मैं दाल को छौंकने आई थी, मात्र मैंने जीरो से बस दाल को छौंक दिया था, क्योंकि मैंने टमाटर उसमें पहले ही चॉप करके डाल दिया था, आपने देखा ही था, प्याज अच्छी नहीं लगती दाल में तो इसीलिए डालते नहीं है। तब तक उधर रोटी की भी तैयारी हो गई है बस। अब उसके बाद यहाँ पर फटाफट से रोटियाँ बना लेते हैं तो बस हो जाएगा मेरा काम, रोटी बन के तैयार हो जाएंगी। फिर उसके बाद खाना खा लेंगे गर्मा गर्म। और आज ना छः भी नहीं बजे हैं, इतनी जल्दी आज मैं खाना बना रही हूँ। आप सोच रहे हो कि छः बज गए हैं तो इसीलिए धूप भी है। और यहाँ पर ये मेरी छोटी बहन का खाना लग के हो चुका है तैयार, अरहर की दाल, रोटी और प्याज। तो बस यहाँ पर वो खा रही थी खाना, उसने कहा चलो थोड़ा सा रिव्यू दे देते हैं कैसा खाना बना है। तो खाना एक नंबर बना था, क्योंकि अरहर की दाल मेरे घर में सभी की फेवरेट है और मेरी छोटी बहनों की तो खास करके फेवरेट है। देखो पीछे मैं वहाँ पर खाना भी बनाती जा रही थी और ये लोग गर्मा गर्म खाना खाते जा रहे थे। गर्मा गर्म खाना खाने की बात ही अलग होती है और हम तीनों बहनों की बॉन्डिंग तो सबसे अलग ही है। हमें अपने हम मतलब तीनों लड़ाई देखो बहुत मतलब इतनी लड़ाई होती है, दिन रात लड़ाई होती है, पर सलाह भी तुरंत ही हो जाती है। फिर उसके बाद ये क्लिप दूसरे दिन की थी, मेरी बहन ने रिकॉर्ड करवाई थी, अब वो गेम खेल रही थी तो मैंने ना ये क्लिप लगा नहीं पाई, तो उसने कहा नहीं दीदी आज के वीडियो में लगाओ आप, लगाओ आप। मैंने कहा नहीं, तो उसने ज़बरदस्ती लगाई, दीदी देखो मैं खेल रही हूँ, तो मैंने कहा चलो लगा देती हैं। तो बस यहाँ पर मैं खेल रही थी, ये गाड़ी भैया लेकर आए थे हम लोगों के लिए, तो हमने कहा चलो जब भैया लेकर आए हैं तो ऐसा है गाड़ी घर पर हो उसका फ़ायदा ना उठाया तो ये तो अच्छा नहीं लगता है। तो बस ये मैंने बताया ना ये किसी दूसरे दिन की क्लिप है, तो इसीलिए तो चलो अब जल्दी जल्दी से गाड़ी से खेल लेती है, अच्छा लगता है। वैसे आपको बताऊँ ये बचपन वाली हरकतें करने में किस किस को मज़ा आता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो बस इसी उम्मीद के साथ आज का अपना ये छोटा सा प्यारा सा वीडियो समाप्त करें कि आप सभी को अच्छा लगा हो। अगर आप सभी को आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए बाय बाय। आप सभी अपना ख्याल रखिएगा।